हलो दोस्तों, हैपी ओले, कैसे आप सब, उमेद करता हूँ, बहुत अच्छे होंगे तो आज क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं घातांक और करणी के वो तीन टोपिक्स जो बहुत ही इंपोर्टेंट हैं और ये अगर तीन जुगाड आप सीख लेते हैं, तो समझ लोग घातांक और करणी आपका समाप्त हो जाता है मतलब कहने का ये एक क्लास में घातांक और करणी पूरी समाप एक क्लास घातांक और करणी समाप और वो तीन जुगाड क्या है इन तीन जुगाड अगर आप लोग सीख लेते हैं तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी आपको खातां को करने के questions को solve करने के तो यह आपकी अपनी class है और यहाँ पर आप लोग पढ़ते हैं हर डैप के questions आप लोग यहाँ पर केवल tricks ही नहीं बलकि हर डैप के questions करते हैं trick भी सीखेंगे हम लोग और जो कठिन कठिन questions होते हैं जिनके लिए कोई trick नहीं बनी है उन questions को भी हम लोग trick के माध्यम से ही solve करेंगे बहुत ही सरल तरीके से solve करेंगे तो उन questions को भी हम लोग बहुत ही सरल तरीके से solve करेंगे ठीक है वैसे तो मैंने ये सारे के सारे जुगाड वो हैं मैंने पिछले वाले वीडियो में यहाँ पर यूज किये हैं लेकिन आज मैं इन सारे तीनो बातों को मैं इस वाले वीडियो में एक एक करके बता देता हूं आखिर वो कौन सी बात है ठीक है तो तीनो बाते आज अब लोग देखें गे, पहला जुगाड देखते हैं, जुगाड नमबर एक, पहले हम देखते हैं जुगाड नमबर एक, इसमें क्या है, आखिर कौन सा Cuestion, किस क्रकार का Cuestion हम इसको आसानी से बनाते है। तो पहला सिश्टम ये है कि अगर आपके सामने कभी भी इस प्रकार से कोई संक्या दी है 1 upon road 3 plus 1 upon road 2 इस प्रकार से कुछ भी दिया है तो आप लोग इसको कैसे solve करते हैं ध्यान से देख लेजे ठीके अगर इस प्रकार का कुछ दिया है तो आप लोग इसको क्या करते हैं ठीके तो पहला जुगाड आप लोग सीख रहे हैं ध्यान से देखना बहुत ही इसी है और मैंने पिछले वाले वीडियो में इनको बनाया भी है लेकिन आज मैं इनको दुबारा बनाने जा रहा हूँ और तीनों जुगाड एक साथ में आप लोग को पढ़ाऊंगा ठीके तो कोई दिक्कत वाली बात लिए ध्यान से देखिए यहां पर क्या हो जाएगा root 3 प्लस root 2 अगर ऐसा ही आता है या फिर किसी दोनों पर root है या फिर किसी एक पर root हो ऐसा जब भी आएगा आपके सामने question तो आपको करना क्या है यदि बीच में plus है तो उपर लिखना उसे और minus कर देना ठीके सेम चीज उपर लिखना है root 3 और root 2 लेकिन यहाँ पर अगर plus है तो यहाँ पर minus लिखना है ठीके यहाँ पर plus है तो यहाँ पर क्या कर देना है minus अगर यहाँ पर minus होता तो हम क्या कर देते है प्लस कर देते ठीके बस इतना करना है और नीचे क्या लिखते है इन दोनों के वर्गों का अंतर वर्गों का अंतर बच्चा रूड 3 का वर्ग 3 होता है और रूड 2 का वर्ग 2 होता है 3 और 2 का अंतर क्या होता है एक ठीक है तो ये हो गया हमारा रूड 3 माइनस रूड 2 यही हमारा उतर हो गया क्योंकि बटे वाला जो एक होता है हम लोग नहीं लिखते हैं तो इस तरह से देख रहे हैं ये जुगार बहुत ही इजी है बस आपको समझना है इसे एक बार मैं और एक क्यूशन लेके दिखाता हूँ जैसे दिया है दो माइनस रूट 3 ठीके इस प्रकार का ये क्यूशन दे दिया तो इसमें हम क्या करेंगे फ प्लस और नीचे क्या लिखते हैं नीचे में लिखते हैं इनके वर्गों का अंतर और दो का वर क्या होता है चार दो का वर क्या होता है चार और रूट 3 का वर क्या होता है तीन चार और तीन का अंतर क्या होगा एक अता हम लिख सकते हैं 2 प्लस रूट 3 ठीके तो इस तरह से root 5 minus root 3, ठीक है? root 5 minus root 3, इस तरह से आपके क्योंज सामने क्यों चाल देता है, तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर उपर ले जाना है, लेकिन हाँ यहाँ पर 2 है, तो 2 ऐसे लिकें, इसको उपर ले जाना है, बात वही सब करनी है, यहाँ पर प्लस कर दिया रूट 3 ठीक है वही तो किया नीचे वर्गों का अंतर वर्गों का अंतर 5 का वर्ग होता है 5 मतलब रूट 5 का वर्ग क्या होता है 5 और रूट 3 का वर्ग क्या होता है 3 और 5 और 3 का अंतर क्या होगा 2 और यह 2 से 2 खतम हो जाएगा क्या बचेगा प्रकार नमबर एक बहुत हीजी है आप लोग आसानी से सावल को सकते हैं इस प्रकार के क्वेश्चन जब भी ऐसा कभी भी दिखें तो इसको तुरंत इस लोप में बदल लीजिएगा नमबर एक लोगों होगा बहुत ही आसानी से अब हम दूसरा जूगार देखते हैं आकर दूसरे जूगार में क्या देखेंगे तो दूसरा जुगार क्या है धास से दीखते हैं तो यहाँ पनब्लिग देबते हैं जुगार नमबर 2 इसमें क्या होता है दूसरा टैप का क्यूशन इस प्रकार का होगा जैसे root 5 और plus root 3 ठीक है root 5 plus root 3 अपान में है root 5 minus root 3 मतलब उपर नीचे सेम संख्याएं हैं बस अंतर कहां पर है प्लस और माइनस का अंतर है जब भी ऐसा question दिखेगा तो यह जुगार नंबर दो का question होगा और इसको हम कैसे solve करते हैं चुटकियों में हम लोग साहल कर सकते हैं क्या करते हैं बस यहाँ पर हमें एक काम करना होता है इन दोनों को जोड़े और जोड़ करके आधा लिखें क्या करना है जब दोनों उपर नीचे सेम संख्याय हो और प्लस माइनस का अंतर हो तब हमें क्या करना है दोनों को जोड़न और जोड के आधा लिखना है पांच तीन आठ आठ का आधा क्या हो जाएगा चार और यहां पर जो निशान है वही निशान यहां पर लगाना है और रूट के भीतर क्या करना है पांच और तीन की गुणा करके भीतर लिख देना है क्या समझे आप अभी आपने ही समझे ध्या लगाया अगर यहाँ पर प्लस है अगर माइनस लगाएंगे यहाँ पर माइनस होगा और उसके बाद में रूट के वितर दोनों की गुणा करके लिख देजिए पांस्तियां पंद्रा ठीक है इसी प्रकार अब नीचे क्या करना है नीचे आपको बस इन दोनों के वर्गों का अंतर नहीं बलकि इन दोनों के वर्गों का अंतर का आधा लिखना है क्या लिखना है वर्गों के अंतर का आधा मतलब रूट पांच का वर्ग पांच रूट तीन का वर्ग तीन इनका अंतर दो और दो का आधा एक यहाँ पर लिखना है ठीक है तो हमने देखा एक बटे मे 2-3 सेकंड आपको लगेंगे और question solve होके आजाएगा आपके साम में ठीक है कितना इजी है हम लोग एक और question देखते हैं जैसे root 7 minus root 5 upon में root 7 plus root 5 और ये question दे दिया आपको करना है इसे भी solve ठीक है तो कैसे करते हैं चुटकियों में solve करेंगे क्या करना है 7-5 जोड़िए और उसका आदा करिए 7-5 क्या होता है 12 और 12 का आदा करेंगे तो लिखेंगे 6 ठीक है और यहाँ पर निजान रहेगा minus का root के वितर दोनों की गुणा 7-25 लिख दिया और नीचे में क्या करना है भई नीचे में हमें बस दोनों के वर्गों के अंतर का आदा लिखना है root 7 का वर्ग 7 root 5 का वर्ग 5 और दोनों का अंतर 2 और 2 का आदा हमें लिखना 1 और 1 लिखने से कोई फायदा नहीं तो क्या हो जाएगा 6-root 35 इस तरह से ये हमारा उत्तर आ गया अब आप सोच रहे होंगे कि अगर यहां पर आधा ना हो पाए तब हम क्या करेंगे तब भी हम लोग देख लेते हैं कैसा भी सवाल जिसमें आधा नहीं हो पाता है जैसे दिया है root 3 minus root 2 अपान में root 3 plus root 2 इस प्रकार का question दिया है अब हम यहां पर क्या करते हैं तो यहां पर ध्यान से देखिए हमें काम तो वही करना है जो उसमें किया बस वही उसमें करना है जुगार हमारा वही fit होगा जो पहले हुआ कैसे दोनों को जोड़िए जोड़ के आधा करिए तीन गो जोड़ा, कितना हूँआ है 5 और 5 का आधा क्या होता है 5 बटे 2 5 का आधा 5 बटे 2 बीच में निशान रहेगा माइनस का, रूट के अंदर कितना लिखते हैं, दोनों की गुणा करके 3 गुणा 6 लिख दिया अब नीचे में क्या करते हैं नीचे हमें क्या करना होता है दोनों के वर्गों का अंतर लिखना है कितना दोनों के वर्गों का अंतर रूट 3 का वर्ग 3 रूट 2 का वर्ग 2 और इन दोनों का अंतर एक का आधा क्या लिखना है वर्गों के अंतर का आधा तो अरगों के अंतर का आधा मुलब एक का आधा लिखिए एक का आधा एक बटे दो पांच का आधा पांच बटे दो एक का आधा एक बटे दो तीन का आधा तीन बटे दो इस तरह से हम लोग करते हैं ठीक है तो यह हमारा क्या हो जाएगा यह निकल के आता है जब भी यहां पर देखे बड़े में आ जाए इसके बड़े में न आहे तब हम इंकी के साथ गुणा कर देते हैं कहने के मिलब है 5-2 और root 6 की गुणा, 2 root 6 हो गया, आप पूरे के बटे में दो, और इसी प्रकार यहाँ पर 1 के बटे में दो, और 2 से 2 यह खतम हो जाता है, बटे में बचेगा 1, और 1 तो हमें लिखना नहीं है, उत्तर हमारा बस इतना ही है, जिसे हम लिख सकते हैं, 5-2 root 6, ठीक है, तो यह हमारा उत्तर हो गया, देख रहे हैं कितनी easily हम लोग यह question solve कर रहे हैं, जैसे एक question और लेते है, root 5, root 5 plus root 2, sorry, root 5 plus root 2, अपान में हो गया, root 5 minus root 2, sorry, plus का 2, ठीक है, यहाँ पर हमने root 2 नहीं लिखना है, root 5 plus 2, और अपान में है, root 5 minus 2, ठीक है, तो यह question हमें solve करना है, उसी प्रकार का question है, और जुगाड वही फिटोना है, क्या करना है यहाँ पर, हमें तो ऐसी condition में क्या करना पड़ेगा, बस तोड़ा सा दिमाग लगाना है, हमें क्या करना है, ठीक है, तो यहाँ पर हम करते हैं, वो काम क्या है, तो ऐसी condition में हम इसको root में तो यह वाला है है क्या हो जाता है उसका square ho जाता है तो इसका करेंगे हम square ओर root के वीतर कर देंगे कहने का अभलब है 5 plus 2 को भी स 가능 सकते है root 4 हमें रूट चार का ही तो बाहर निकलके 2 आता है तो इसको कर दिया alt इसी प्रकार में यहाँ पर कर दिया root 5 minus इसको घटा दीजिए इसको भी कर दीजिए अंदर तो ये भी हो गया रूट चार अब हमें बस वही काम करना है जोड़िये और आधा करिए जोड़े पांच चार कित्ता हो गया नौ नौ का आधा नौ बटे दो और प्लस लगाया ये वाला अब दोनों की गुड़ा करके प्लस दो इसके साथ लिख देंगे दो रूट बीस और बटे में पूरा दो और सबके वटे में एक बटे दो ये दो से दो खतम अब ये एक लिखते रही है उत्तर हो गया नौ प्लस दो रूट बीस ठीक है तो इस तरह से हम लोग देख रहे हैं ये क्युस्चन्स ये जुगाड नंबर तीन तो जुगाड नंबर तीन ये तीनों जुगाड बहुत ही इंप्वर्टेंट थे बच्चा एक बात याद रखिएगा ये सारे के सारे जुगाड तो आपको दिमाग में रखना ही है और इनको कैसे एपलाई करते हैं कुस्चन्स में ये मैंने वीडि पसंद आ रहा है तो इसको लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए भाई यार बहुत मेहनत करते हैं आप लोगों के लिए और आप लोग एक लाइक करने में दिक्कत लेते हो ठीक है तो लाइक कर दीजिए और आपको वीडियो को सेयर करना है ठीक है फिर क्या करेंगे तो अब हम लोग देखते हैं जुगार नमबर 3 ठीक है तो अब इसमें हमें क्या सीखना है ध्यान से देखिए बहुत ही important है ये जुगार नमबर 3 बहुत ही important रहेगा आपके लिए क्या करना है यहाँ पर हमें देखना है जब भी route के बीतर route दिखे और route से बाहर दो दिखे क्या द नहीं देखा है तो ध्यान से देख लिजे ठीक है तो क्या करना होता है जब भी route के बीतर route दिखेगा route के बाहर दो दिखेगा तो ऐसी condition में हम क्या करते हैं ऐसी दो संख्याय मन से सोचते हैं जिनको जोडने पर तो 8 हो जाए और उनको गुणा करने पर 15 हो जाए ठीक है क्य और 3 पांच 3 जोडेंगे तो 8 पांच 3 जोडेंगे तो 8 गुणा करेंगे 15 तो ऐसी संख्या है सोची और तुरंत लिखना कौन कौन संख्या है 5 और 3 हमेशा ये बात याद रखना सबसे पहले बड़ी संख्या बाद में छोटी संख्या ठीक है अब दोनों पर लगा देना route और बीच में जो प्लस का निसान है तो प्लस लगा देना माइनस का हो तो माइनस लगा देना और बस यही उत्तर है कितना easy है बहुत easy है क्या किया हमने कुछ भी नहीं किया आराम से आपने देख लिया जैसे question लिया 7 प्लस 2 root 12 ठीक है तो इसमें क्या हो जाएगा ऐसी 2 संख चाहें डूणना है जिनको जोडने पर कितना हो 7 और गुणा करने पर कितना हो 12 और संख्याय तो तुमने निकाली ले होंगी इत्ती देर में क्या होगा 4 और 3 कितनी 4 और 3 ठीक है 4 3 जोड़ोगे तो 7 4 3 की गुणा करोगे 12 तो दोनों पर लगाते है root और बीच में निसान ल लिख सकते हैं तो 2 plus root 3 भी इसे लिखा जा सकता है ठीक है तो हम देख रहें बहुत ही इजी प्रकार से इसको हम सालू कर लेते हैं अब आप सोच रहे होंगे कि अगर यहां पर 2 ना हो तब हम क्या करेंगे इसके लिए भी हम लोग ले लेते हैं एक question तो हमने ले लिया question root 9 minus 4 root 5 ठीक है तो इसको हम लोग कैसे सालू करेंगे अब root के भीतर root है root के बगल में 2 नहीं है अब क्या है 4 है ठीक है और हमें क्या चाहिए होता है 2 तो हम जब 2 नहीं होता है तो 2 बनाते हैं, कैसे बनाते हैं, ध्यान से देखिए तो मैं ये भी दिखा देता हूं आपको कैसे बनाना है हमें ये question ध्यान से देखिए, इसमें क्या करना होता है हम 4 को 2 भागों में तोड़ देते हैं 2 गुणे 2, 2 दुना 4 एक दो हमको चाहिए और एक दो नहीं चाहिए और जो नहीं चाहिए होता है उसको root के बीतर कर देते हैं कहने का मतलब है इस पर्ष्ट आपको समझा देता हूँ कैसे करेंगे 9-4 को लिखेंगे 2 गुड़ा 2 और root 5 ठीक है हमें 2 चाहिए ये और ये वाला 2 नहीं चाहिए तो स्क्वेर हो जाता है 2 का स्क्वेर 4 और 4 जब वीतर गया तो 4 पंचे 20 हो गया जाके क्या बना 5 तो पहले था अब तो वही question हो गया ना root के वितर root और root के बाहर दो ऐसी condition में क्या करते हैं ऐसी दो संख्याएं ढूणिए जिनको जोडने पर 9 बने और गुणा करने पर 20 बने तो हमें संख्याएं मिल गई हैं क्या होती है 5 और 4 5, 4, 9 5, 20 इसका मतलब है दोनों पर लगाईए root और बीच में लिखिये minus तो ये हो गया root 5 minus 4 को लिख सकते हैं दो ये हो गया इसका उत्तर देख रहे ना कितनी इजली हम लोग आराम से इसको साल कर सकते हैं बस यही तीन जुगाड है पहला जुगाड, दूसरा जुगाड, तीसरा जुगाड और ये तीनों जुगाड अगर आप लोग सीख जाते हैं तो कुछ भी नहीं है कातांकरकडी में हम एक और सवाल लेते हैं इसी ब्रकार का ठीक है एक और question लेते हैं इसी ब्रकार का वो question है चलो अगला question देखते है question दिया है root के भीतर है root और root के बाहर है 6 ठीक है तो अब हम क्या करेंगे हमें कितना चाहिए होता है 2 तो यहाँ पर 2 कैसे बनाएंगे वही काम करेंगे 12 प्लस 6 को लिखेंगे 2 गुणा 3 और root के भीतर है 3 अब हम क्या करेंगे हमें 2 तो चाहिए लेकिन 3 नहीं चाहिए 3 को करेंगे भीतर और भीतर जाता है तो square होता है अर्थात यह बन जाएगा 12 प्लस 2 3 जाएगा भीतर हो जाएगा 9 क्योंकि 3 का square जाएगा 9 और 9 27 क्योंकि 3 पहले से था तो बन जाएगा भीतर कितना 27 ठीक है अब हमें क्या करना है बस वही question है root के भीतर root root के बाहर दो ऐसी condition में हम दो ऐसी संख्यां डूनते है जिनका योग होना चाहिए 12 और गुरंपल होना चाहिए 27 तो क्या हो जाएगा संख्या मिल गई है 9 और 3 क्या है 9 तीन 9 तीन जोड़ो कितना होगा 12 9 तीन कितना होगा 27 मतलब दोनों पर लगाना चाहिए वर्ग मूल और यहां पर होना चाहिए प्लस क्योंकि यहां पर है प्लस अब हम इसे कह सकते है root 3 को 3 root 9 को 3 कह दिया root 3 तो 3 है बस यह हो गया उत्तर इसका ठीक है तो देख रहें बहुत ही आसानी से आप लोग इस प्रकार के questions कर सकते हो एक question मैं आप लोग को और बता देता हूँ बस तीनों जुगाड हो जाएंगे आपके complete बहुत ही important class है आप लोग इसको ध्यान से देखिए और हाँ इतनी मैं मेहनत कर रहा हूँ इसलिए आप लोग का इतना हक तो बनता ही है कि आप लोग एक बार इसको share कर दीजिए और like नहीं किया है तो like कर लीजिए और हाँ अगर चैनल नहीं subscribe किया है तो subscribe जरूर कर लीजिए क्योंकि अगर आप चैनल नहीं subscribe करते हैं तो अगले आने वाले वीडियो का आप लोग का notification नहीं मिल पाएगा इसलिए आप चैनल को subscribe करिए और will icon को भी press कर दीजिए ठीक है और ज्यादा से ज्यादा इसको share करने के कोशस करिए क्योंकि मैं अगर मिहनत करता हूँ तो आप लोगों के लिए करता हूँ तो आप लोग हमारा support करें हम आपका support करेंगे ठीक है तो अगला question लेते हैं एक question है अब लेते हैं ये question है root 6 plus 3 root 3 ठीक है तो ये question आपको दिख रहा है अभी तक आपने question देखा जिसमें 4 था 6 था लेकिन अब है 3 4 था तो 2 गुड़े 2 कर लिया 6 था तो 2 गुड़े 3 कर लिया लेकिन हम पर 3 में क्या करोगे इसमें तो 2 ही नहीं है और जब 2 है ही नहीं तो इसको कैसे हम करते हैं ये और देख लीजे आप लोग यहाँ पर हमें क्या करना होता है जब 2 है नहीं ये 2 में तोड़ा ही नहीं आ सकता तो ऐसी condition में हम क्या करते हैं 2 से गुड़ा 2 से भाग क्योंकि हमें चाहिए 2 है अगर 2 नहीं मिलेगा तो काम नहीं चलेगा ठीके तो ये तो हमें फिट करना है यहाँ पर जुगाड तो जुगाड फिट करते हैं अपना यहाँ पर हम क्या करेंगे 2 से गुड़ा करें 2 से भाग करें और आगे ये 3 रूड 3 लिख दीजिए ऐसे ही गुड़े में अच्छा ये हमें 3 तो चाहिए नहीं और जब 3 नहीं चाहिए तो 3 को कर दीजिए अंदर और 3 जब अंदर जाएगा तो 3 तिया 9 जाएगा क्योंकि स्क्वेर जाता है तो 9 जाएगा भीतर और 9 तिया 27 हो जाएगा हम लिख सकते हैं इसे 6 प्लस 2 और रूट में हो जाएगा 27 क्योंकि 3 चला गया भीतर और बटे में है ये वाला 2 अब याद रखिए जब भी ये 2 होगा बटे में तब हम इसकी गुणा करा देंगे पूरे के बटे में हो जाएगा हम कह सकते हैं ये हो गया 6 दुनी 12 प्लस 2 रूट 27 बटे में 2 अब हमें वैसा ही क्युष्चन दिखा बस उपर वाला क्युष्चन देखिए नीचे की चिंता मत करो 12 रूट 27 अब हमें दिख रहा है कि रूट के वितर रूट रूट के बाहर 2 हमें संख्या हैं डूटनी हैं 2 जिनके जोडने पर हो 12 और गुणा करमे पर हो 27 अभी अभी संख्या हैं हमने देखि थी क्या थी 9 और 3 तो ले लिया 9 और 3 9 3 बारा 9 3 27 दोनों पर लगाया रूट बीच में है प्लस तो प्लस और नीचे वाला यह जो 2 था रूट के बितर ही लिख देंगे अब उत्तर हो गया यही हमारा चाहें तो रूट 9 को लिख सकते हैं 3 प्लस रूट 3 बटे में रूट 2 यह हमारा उत्तर हो गया ठीक है देख रहें यह हमने इतना बड़ा मेंटिट करके दिखाया है वास्तों में इतना बड़ा होता नहीं है बच्चा सब दिमाग में होने लेगा जब आपकी प्रैक्टिस होगी ठीक है जैसे अगर मैं आपकी करवाद होता हूँ यहाँ पर एक बार प्रैक्टिस जैसे आपने देख लिया ठीक है तो आपके आप क्या कर सकते हैं हमें बता है कि 2 यहाँ पर 2 से गुणा होगा तो रूट में हो जाएगा 27 और बटे में सबके वाला दो बचे रहेगा ठीक है अब हम क्या करते हैं अब ऐसी संख्याय दो धून लेते हैं हमने संख्याय धूनी 9 और 3 तो यह हो गया 9 और यह हो गया 3 बीच में ऐसे कर दिया अपन में 2 कर दिया रूट टू हमें पता था 9 लिखने से कोई पादा है नहीं रूट के तो यहाँ पर डिरेक्टली हमने 3 लिख दिया क्योंकि रूट 9 का मतलब ही होता है 3 तीक है तो इस तरह से हम लोग जब प्रैक्टिस हो जाती है तो बड़े बड़े कृस्टन्स भी अब लोग बस सौट में करनेते हैं ठीक है तो यहाँ पर आप लोग इस प्रकार से आप लोगोंने देखे यह 3 जुगाड और इनहीं 3 जुगाड पर डिपेंड होती है पूरी की पूरी क्या गातांक और करनी ठीक है तो याद रखिए यह क्लास आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टन थी अगर आपने पूरा वीडियो देखा है तो बहुत मज़ा आया होगा और मुझे उमीद है कि आपको समझ में आया होगा अगर आपको अच्छा लगा है तो इसे लाइक ज़रूर करिए और हाँ इसको सेर करिए और हमारा सपोर्ट करते रही है जैसे आप लोग प्यार करते हैं जब आप लोगों के पॉस्ट्यू कमेंट आते हैं आपके likes ही अब उड़ जा देते हैं तो आप लोगों के लिए मैं videos continuously suit करता रहूंगा और आप लोग यहां इसी channel पर इसी class में आप लोगों को math आना शुरू हो जाएगी अगर आपको बिल्कुल भी math नहीं आती है तब भी आपको डरने की वात नहीं यह मैं वादा करता हूँ आप लोग math से डरेंगे नहीं मैं डर छुड़ा दूँगा किसी को भी डरने की जरूर नहीं है तो आज की class हम लोग यहीं पर समाप करेंगे लेकिन कहना चाहूंगा अगर वीडियो लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए और इसको share कर दीजिए और चैनल को subscribe कर लिजिए फिर मिलेंगे अगली class में तब तक के लिए बाबाए